आपको हम बता दें कि दोषी यही लोग हैं और दोषी यही होटल है और दोषी जो ये चेहरा दिख रहा है आकांक्षा दुबे वाले मैटर पे दोषी ये लोग ही हैं। फुटेज आप लोग गायब कर दिए हैं कहीं ना कहीं अपना दोष छिपाने के लिए। इस
आज तीन दिन चार दिन निकल गया, होटल मालिक फरार है।
होटल के जितने स्टाफ हैं, होटल के मैनेजर हैं, वो फरार चल रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आकांक्षा दुबे वाले मैटर पे इन लोगों का दोष है। आप दोषी हैं या इस जो ये हुआ है इसमें आपका दोष है या आपका हाथ है? क्या पुलिस आपको दोषी आप लोगों को मानती है या इस होटल को दोषी मानती है?
यही वो होटल है जहां आकांक्षा दुबे 26 तारीख की रात उन्होंने अंतिम सांस लिया था और आज उस दिन से लेकर आज का दिन।
कि आप लोग दोषी हैं कहीं ना कहीं और आप लोग CCTV फुटेज छिपा चुके हैं, आप लोग फरारी चल रहे हैं। यहाँ भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे जो है कि फांसी के फंदे पे लटक गई है, उसके बाद आप लोगों के यहाँ पुलिस आके पूछताछ या CCTV फुटेज देखने का कार्य की कि नहीं। अभी हम उसी होटल में हैं जिस होटल में भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे अपनी जीवन लीला समाप्त कर लेती है। और आपको सबसे बड़ी बात बताने वाले हैं कि बताया जा रहा है कि होटल के जितने स्टाफ हैं, होटल के मैनेजर हैं, वो फरार चल रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आकांक्षा दुबे वाले मैटर पे इन लोगों का दोष है, होटल का दोष है और होटल के मैनेजर का और होटल वालों का और होटल का इसमें हाथ है। कहीं ना कहीं ये लोग भी मिले हुए हैं और ये लोग फरार चल रहे हैं। तो आपको बता दें कि अभी हम उसी होटल में हैं और जिन लोगों को फरार बताया जा रहा है और फरारी बताया जा रहा है वो यही लोग और यही महानुभाव लोग हैं। और कहीं ना कहीं आपको हम बता दें कि दोषी यही लोग हैं और दोषी यही होटल है और दोषी जो ये चेहरा दिख रहा है आकांक्षा दुबे वाले मैटर पे दोषी ये लोग ही हैं क्योंकि इन लोगों को टॉर्चर किया जा रहा है। बाकी हम इनसे पूछेंगे कि क्यों टॉर्चर किया जा रहा है और ये क्यों ये लोग परेशान हो रहे हैं। तो पहले आप लोग ये बताइए कि आप लोग फरार हैं क्या?
सर मैं अगर फरार हूँ तो मैं आपके सामने कैसे हूँ?
जी।
जी, हम कहीं फरार नहीं हैं, हम बारह घंटे होटल पे ही ड्यूटी दे रहे हैं, हमारे सारे स्टाफ यहीं पे हैं, सारा वर्किंग हमारा वैसे ही चल रहा है पर डे की तरह और सारे स्टाफ डेली आ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है हम कहीं नहीं गए, हम सारे लोग यहीं पे हैं।
हम्म। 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 अच्छा, तो आप बता रहे थे कि टॉर्चर किया जा रहा है, आप लोगों को कैसे और किसके द्वारा टॉर्चर किया जा रहा है?
आ, सर टॉर्चर करने की बात यह है कि मैं हम लोग फैमिलियर हैं, एक जॉब करते हैं कहीं, ठीक है, उस कंडीशन में हमें फैमिली में भी टाइम देना है, हमारे घर के भी कुछ काम होते हैं।
जी। जी।
मैं बारह घंटे चौदह घंटे ड्यूटी देने के बाद अगर घर जाता हूँ तो मेरा एक टाइमिंग है यहाँ दस बजे आने का। उस कंडीशन में कुछ मीडिया वाले ऐसे भी हैं जो सुबह छः बजे सात बजे यहाँ आके बैठ जाते हैं और कहते हैं कि आप लोग आइए मुझे इंटरव्यू दीजिए, क्या हमारी दिनचर्या हमारे कुछ हमारे घर के काम नहीं हो सकते या हमारा घर पर परिवार नहीं है।
हम्म।
हम ठीक है, हम अगर हम जवाब ऐसा तो है नहीं हमने जवाब नहीं दिया, सारे चैनल को हमने दिया, जो पूछा गया मुझसे क्वेश्चन सब मैंने जवाब दिया हुआ।
अच्छा, आप लोग किसी चैनल वाले को भगा भी रहे हैं, मीडिया वालों को क्या?
सर टाइमिंग का इशू है, अब मैं घर पे हूँ, हम हर इंसान नहाएगा, धोएगा, फ्रेश होगा, सारी चीज़ें दिनचर्या के हिसाब से वो करके घर का काम तभी आएगा।
जी।
और उस कंडीशन में होटल पे छः बजे सात बजे आके लोग बैठ जाएं और कहें कि आप आइए हमें इंटरव्यू लेना है, तो उस कंडीशन में आप बताएं सर कि ये पॉसिबल है?
नहीं, ये बात इनका बिल्कुल सही है कि कुछ मीडिया वाले आ रहे हैं और वो कुछ वीडियो हम भी देखे हैं यूट्यूब या फेसबुक पे कि यहाँ पे होटल पे आके हाला और हंगामा किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि यही लोग दोषी हैं। तो हम इनसे भी अगला सवाल करेंगे कि क्या ये लोग दोषी हैं कि दोषी नहीं है। अच्छा, आप लोग बताइए कि आप दोषी हैं क्या?
अगर हम दोषी होते सर, जिस तरह मीडिया में अफवाह उड़ाई जा रही है कि होटल के मालिक फरार है, होटल के स्टाफ फरार है, अगर हम दोषी होते, आज यही वो होटल है जहां आकांक्षा दुबे 26 तारीख की रात उन्होंने अंतिम सांस लिया था और आज उस दिन से लेकर आज का दिन, आज तीन दिन चार दिन निकल गया, इसमें आपको कहाँ से लगता है कि होटल मालिक फरार है या होटल का हाथ है?
जी,
इस तरह की मीडिया वाले अफवाह उड़ा रहे हैं, CCTV फुटेज गायब हो गया।
हाँ, ये भी आरोप लग रहा है कि फुटेज आप लोग गायब कर दिए हैं कहीं ना कहीं अपना दोष छिपाने के लिए, इसमें कितनी सत्यता है?
अगर ये अगर होती तो आज हमारे सलाखों के पीछे होते सर, ना कि हम खुलेआम बैठे होते। अगर आपने भी वीडियो देखा होगा तो आज अगर मैं फरार होता तो आप हमारे यहाँ आके बैठ के हमारा इंटरव्यू नहीं लेते कि ये इस तरह की अगर अफवाह उड़ रही है तो वो वहाँ होंगे।
जी, सही बात है।
आप चार दिन पहले भी आए थे, आपको यहाँ इज्जत से बैठाया गया था, आपने जो हमारे से सवाल पूछे उनका जवाब भी हमने दिया और आज भी आप जो पूछ रहे हैं उनका भी हम जवाब आपको देंगे।
अच्छा, तो इसका मतलब जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं या जितने लोग वो वीडियो देखे हैं या जो लोग ये वीडियो चलाए हैं जो कि बोल रहे हैं कि आप लोग दोषी हैं कहीं ना कहीं और आप लोग CCTV फुटेज छिपा चुके हैं, आप लोग फरारी चल रहे हैं, उनके उन लोगों को क्या बोलेंगे?
उन लोगों को यही बोल सकते हैं कि बहुत से मीडिया वाले ऐसे हैं जो हर तरह की न्यूज़ को चलाया जा रहा है, जो सच्चाई है उसका इंतजार करे। पुलिस उस सब्जेक्ट पर, सब्जेक्ट पर काम कर रही है, समय आने पर सब कुछ सामने होगा, दूध का दूध और पानी का पानी होगा, उस समय आपको सारी चीज़ें पारदर्शी नजर आ जाएगी।
अच्छा, जब आ, मालूम चला पुलिस को या लोगों को मालूम चला कि यहाँ भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे जो है कि फांसी फंदे पे लटक गई है, उसके बाद आप लोगों के यहाँ पुलिस आके पूछताछ या CCTV फुटेज देखने का कार्य की कि नहीं?
हाँ, श्योर, पूरी पूरी पुलिस की टीम आई, यहाँ तक कि एसएचओ साहब, सीओ साहब, अच्छे अच्छे अधिकारी, आईपीएस रैंक के अधिकारी आए, वो गए और उस दिन से लेकर आज तक सब कुछ उन्होंने सील किया हुआ है और सब कुछ उनके हैंडओवर है,
पूरा पुलिस देखी है? हाँ। आ, मतलब सब कुछ उनके हैंड ओवर है। तो उसमें कहीं साबित हुआ कि आप दोषी हैं या इस जो ये हुआ है इसमें आपका दोष है या आपका हाथ है, कहीं साबित हुआ?
कहीं भी साबित नहीं हुआ। हमारे यहाँ सोलह कैमरे लगे हैं, प्रॉपर CCTV कैमरा है, जो भी है वो सारा सब छानबीन पुलिस कर रही है, समय आने पर सबका रिजल्ट सामने मिलेगा।
अच्छा, और बाकी आप लोगों को बता दें कि जो लोग बोल रहे हैं कि ये होटल जो है सील हो चुका है, सीज हो चुका है और यहाँ के लोग फरार हो चुके हैं, तो एक बार कैमरा पीछे भी हम घुमा के दिखाना चाहेंगे कि जितने सारे स्टाफ हैं वो स्टाफ लोग यहाँ पे हैं कि नहीं हैं, ये स्टाफ लोग फरार हैं कि क्या है। यहाँ पे देख लीजिए जितने सारे स्टाफ हैं अपना काम करते हैं और इसी होटल में है और इसी होटल पे अपना काम करते हैं। अच्छा, आप लोग फरार भी हुए थे क्या?
नहीं सर।
अच्छा, आप लोग सर फरार हुए थे क्या?
कभी भी नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि हम फरार क्यों होंगे।
जिस दिन से ये घटना हुआ है इसी होटल में आप लोग हैं, लेकिन अफवाह फैलाया जा रहा है कि आप लोग सारे लोग फरार हैं।
हाँ बिल्कुल। अब अफवाह फैलाने वाले को फैलाने दीजिए, हम लोग तो ड्यूटी कर रहे हैं, अभी कंटिन्यू ड्यूटी कर रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं।
हम्म, अपना ड्यूटी कर रहे हैं। बाकी देख लीजिए ये, अ, होटल के स्टाफ थे, अपना ड्यूटी कर रहे हैं। फिर हम सर के पास पहुंचते हैं और बाकी जितने सवाल आप लोगों के दिमाग में थे, जहन में जितने सवाल आप लोगों के थे कि क्या CCTV फुटेज जो है सच में ये होटल वाले चुरा दिए हैं, छिपा दिए हैं, या ये लोग सच में फरार चल रहे हैं, क्योंकि ये सब के मन में और सबके दिमाग में ये बातें चल रही थी। जो भी भोजपुरी इंडस्ट्री से ताल्लुक रखते हैं सब लोग चाहते थे जानना ये बात कि क्या सच में होटल का दोष है, होटल वालों का दोष है, और क्या सच में होटल वाले फरार हो चुके हैं, क्या सच में होटल बंद हो चुका है। कहीं ना कहीं ये सबके मन में ये सवाल उठ रहा था। तो आप लोगों को बता दें कि होटल ना बंद है, ना होटल वाले फरार हैं, ना इसमें होटल वालों की कोई गलती है। अगर गलती होती होटल वालों को तो आज ये लोग सलाखों के पीछे होते कहीं ना कहीं, क्योंकि पुलिस जो है अपनी जांच कर रही है और जांच पुलिस का चल रहा है। तहां तक ये लोग अभी सुरक्षित हैं। बाकी जो है आगे का विषय है और होटल बंद नहीं है, जिसको आना होगा वो आ सकता है, रह सकता है, जो भी बात हो। बाकी आप लोग इस बात से कितना संतुष्ट है आप लोग बताइएगा जरूर। और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।